जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhana में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे Dhanteras के बारे में बहुत विशेष, बहुत महत्वपूर्ण जानकारी शेयर करने वाली हूँ। Dhanteras के दिन Deepdaan का बहुत अधिक महत्व है। इस दिन किए गए Deepdaan से बहुत अधिक शुभ फल की प्राप्ति होती है, बहुत अधिक पुण्य फल की प्राप्ति होती है। लेकिन आज के दिन जो हम Deepdaan करते हैं वो हमें कैसे करना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और किस देवता के नाम से हमें हर दीप को प्रज्वलित करना चाहिए। दोस्तों, धन्वंतरी देवता का दिन होता है ये। भगवान धन्वंतरी देव की पूजा की जाती है Dhanteras के दिन। ऐसा इसलिए क्योंकि समुद्र मंथन के दौरान अमृत कलश लेकर धन्वंतरी देवता जो है वो बाहर निकले थे। स्वर्ण के कलश में उन्होंने अमृत ले रखा था, जिससे कि उनको देवताओं का वैद्य कहा जाता है। तो इस तरह से धन्वंतरी देवता की तो हमें पूजा करनी ही है, उसके साथ ही हमें कुबेर देवता की पूजा करनी है, जिससे कि हमारे घर में सदा अन्न और धन का भंडार भरा रहे। माँ लक्ष्मी की पूजा करनी है, जिससे हमारे घर में धन की स्थिति सदा सर्वदा बनी रहे। और गणेश जी की कृपा करनी है ताकि जब हमारे घर में धन आए हम उसका संचालन पूरे बुद्धि और विवेक के साथ कर सकें। इसलिए आपको इन चार देवताओं की पूजा विशेष रूप से Dhanteras के दिन करनी है। इसके साथ ही आज के दिन विशेष रूप से Deepdaan का महत्व है। ऐसा कहा जाता है कि आज के दिन तेरह दीपक जलाना चाहिए, ये बहुत ही शुभ माना जाता है। और इन तेरह दीपकों को जलाने से घर में सुख समृद्धि आती है, घर में रिद्धि सिद्धि का वास होता है, घर में उत्तम स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है और धन वैभव हमारे घर में सदा सर्वदा बना रहे, इसकी कामना करते हुए हम तेरह दीपक जरूर इस दिन प्रज्वलित करें। दोस्तों, इसके अलावा आप कितने भी दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं, अपने घर को सजा सकते हैं दीपक से, लेकिन ये तेरह दीपक आपको कैसे प्रज्वलित करना है, किन देवताओं का स्मरण करते हुए और किन स्थानों पर इन्हें रखना है, ये मैं आपको आज इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो दोस्तों, वीडियो आज आप पूरी देखें क्योंकि बहुत ज़रूरी है आपका ये पता होना कि किस तरह से हम ये दीपक प्रज्वलित करें। अगर हम सही तरीके से दीपक नहीं जलाते हैं तो उसका हमें पूर्ण रूप से लाभ प्राप्त नहीं होता। तो दोस्तों, तेरह दीपक आप मिट्टी के लेंगे। मिट्टी के तेरह दीपक लेकर आपने थोड़ी देर पहले पानी में भिगो दें दो तीन घंटे के लिए, जिससे कि वो अच्छे से पानी में, पानी उनमें सोख ले। और इस तरह से आपको दीपक बनाना है। साथ ही आपको दीपक के लिए बत्तियां बनानी है, जो चौमुखा दीपक होना चाहिए। और जो दीपक आप में, जो दीपक में आप बत्ती डालेंगे वो दो बत्तियां होंगी, सिंगल बत्ती नहीं जलाई जाती है। अगर बीच वाली रुई की बत्ती होती है तो सिंगल जलाई जाती है, लेकिन अगर हम जो कपड़े वाली बत्ती होती है या रुई वाली भी जो कॉटन की बत्ती आती है लंबी वाली, वो एक साथ दो बत्ती रखनी चाहिए। क्रिस क्रॉस करते हुए आप दो बत्तियां रख दें उन दियों में। जलाना हमें सिर्फ एक ही तरफ का है, लेकिन आपको दिए में बत्ती जो है वो दो रखनी है।
जिसे चौमुखा दिए है। उसके बाद आप इन तेरह दियों में तेल या घी कैसे डालेंगे वो मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस दिए में आपको तेल डालना है और किस दिए में आपको घी डालना है, क्योंकि हर देवता के लिए अलग अलग चीज़ों से दीपक प्रज्वलित करते हैं, तभी उसका हमें पूर्ण लाभ प्राप्त होता है। दोस्तों, सबसे पहले हमें ये ध्यान रखना है कि हमें दीपक किसके लिए पहला दीपक जलाना है। दोस्तों, सर्वप्रथम जो दीपक जलाया जाता है वो भगवान गणेश जी का होता है, क्योंकि भगवान गणेश की पूजा सर्वप्रथम की जाती है। तो किसी भी विघ्न बाधा को दूर करने के लिए हमें भगवान गणेश जी की पूजा करनी है, क्योंकि जो Dhanteras का दिन है ये बहुत विशेष होता है। माँ लक्ष्मी की आराधना करने जा रहे हैं हम, आज से शुरू हो जाता है पंच पर्व और हम माँ लक्ष्मी की आराधना करते हैं इस समय से। तो इस लक्ष्मी की आराधना में हमारे जो प्रयोग हम करने वाले हैं उसमें किसी भी तरह की कोई विघ्न बाधा ना आए, इसके लिए हम भगवान गणेश की प्रार्थना करते हुए पहला दीपक उनके नाम से जलाएंगे और उस दीपक में हम एक इलायची डाल देंगे हरी वाली। रिद्धि सिद्धि के दाता से हम ये प्रार्थना करेंगे कि हम इस पूजा की शुरुआत कर रहे हैं, तो कृपा करके हमारे जीवन में जो भी विघ्न है, जो बाधाएं हैं, उसे दूर करें और हमारे जीवन में सुख शांति समृद्धि का वास हो, ऐसी कृपा करें। दोस्तों, अगला दीपक हमें जलाना है माता लक्ष्मी के नाम का। भगवान गणेश जी को जो आप दीपक जलाएंगे वो शुद्ध घी का होगा। दूसरा दीपक माँ लक्ष्मी का जलाना है और ये भी शुद्ध घी का होगा। माँ लक्ष्मी को हमेशा शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। तो दूसरा दीपक आप माँ लक्ष्मी के नाम का प्रज्वलित करें, उनका आवाहन करें और उनसे प्रार्थना करें कि हे माँ लक्ष्मी, आज मैं आपका पूजन शुरू कर रहा हूँ आज से, तो कृपा करके आप मेरे घर में विराजें और मेरे घर में आप भगवान कुबेर को भी अपने साथ लेकर आएं, जिससे कि जो मेरे घर में धन संबंधी जो परेशानियां हैं वो सभी दूर हों और आर्थिक संपन्नता मुझे प्राप्त हो। इस तरह से आप माँ लक्ष्मी का स्मरण करते हुए दूसरा दीपक प्रज्वलित करेंगे। दोस्तों, तीसरा दीपक आपको भगवान धन्वंतरी का जलाना है। एक उत्तम स्वास्थ्य के लिए आपको धन्वंतरी देव की पूजा अत्यंत आवश्यक है करनी, क्योंकि धन हो और हमारा स्वास्थ्य अच्छा नहीं हो तो हम उस धन का पूर्ण रूप से लाभ नहीं ले पाते हैं, या फिर धन जो है वो हमारे बीमारियों में और दवाइयों में खर्च हो जाता है। तो हमें धन्वंतरी देव की पूजा करनी है, उनकी आराधना करनी है और उनसे प्रार्थना करनी है कि हमारे पूरे परिवार पर आपकी कृपा सदा बनी रहे, हमें हमारे पूरे परिवार को आप निरोगी काया दें। इस तरह से आपको धन्वंतरी जी से प्रार्थना करनी है और उसके बाद आप उनके नाम का दीपक प्रज्वलित करें और जो दीपक आप प्रज्वलित कर रहे हैं धन्वंतरी देव के नाम का, उसमें आप एक लौंग अवश्य डाल दें। दोस्तों, इस तरह से आपको धन्वंतरी जी से प्रार्थना करनी है और ये जो दीपक है आपको ईशान कोण में रखना है, अपने घर के मंदिर में रख सकते हैं आप। जैसे जो हम पूजा कर रहे हैं तो कुबेर देवता की पूजा और माँ लक्ष्मी, गणेश और धन्वंतरी की पूजा, ये चार देवताओं की पूजा जो हम Dhanteras के दिन करते हैं, तो इनकी जो तस्वीर आप लेकर आए हैं या अपने मन में स्मरण करते हुए घर के मंदिर में ही ये चारों दीपक रखे जाएंगे, इन सभी देवताओं का ध्यान करते हुए। जो घर का मंदिर है आपका, जहाँ पर आप पूजा स्थान बना रखे हैं, वहीं पर आप ये चारों दीपक रखेंगे।
ये चारों दीपक आप कोशिश करें कि आप शुद्ध घी का प्रज्वलित कर लें, नहीं तो आप माँ लक्ष्मी और गणेश का जो दीपक है उसे आप शुद्ध घी से प्रज्वलित करें और इसमें आप तिल तेल या सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद चौथा दीपक आपको जलाना बहुत आवश्यक है क्योंकि ये यम देव का दीपक है। इस दीपक को प्रज्वलित करते समय आप इस दीपक में एक कौड़ी डाल दें। ये दीपक दोस्तों पुराना दीपक होता है, पहले का जिसमें कभी दीपक प्रज्वलित हुआ हो, ऐसा दीपक इसमें यूज किया जाता है। आप चाहें तो आटे का दीपक भी बना सकते हैं, चौमुखा दीपक आटे से बना लें और उसमें आप दो बत्तियां डालें और उसमें सरसों का तेल डालकर एक कौड़ी डाल दें, एक सिक्का डाल दें। कौड़ी ना हो तो हर जो भी हम दीपक प्रज्वलित करेंगे उसमें आप एक सिक्का डाल दें तो वो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये सामग्रियां आपके पास उपलब्ध हो तो अवश्य आप डाल दें। तो इस तरह से आपको दीपक जो यम देवता का प्रज्वलित करना है, ये दीपक आपको रात्रि में तब बाहर निकालना है जब आप के घर के जो भी सदस्य हैं सब घर में आ जाएं, सबका खाना पीना हो जाए, सब लोग जब सोने लग जाते हैं तो उस समय में घर का जो मुखिया होता है, जो बुजुर्ग है, मतलब कोई भी जो मुख्य महिला है, वो इस दीपक को प्रज्वलित करती है और पूजा करके इस दीपक को अपने घर के दक्षिण दिशा में, जहाँ से हम निकलते हैं, जो हमारा मुख्य द्वार है उससे हम बाहर निकलते हैं, तो जो निकलते समय हमारा दाहिना हाथ होता है उस तरफ हम ये दीपक ले जाकर रख देते हैं। और किसी नाली के पास रख सकते हैं आप, किसी कूड़ेदान में, कूड़े की जो जगह होती है कूड़े रखने की, आप वहां पर भी रख सकते हैं। लेकिन ये दीपक सबसे अंत में होता है जलाने का, बाकी के सब जो दीपक होंगे वे संध्या काल में जलाए जाएंगे। दोस्तों, अगला जो दीपक है, पांचवा दीपक, वो चित्रगुप्त के नाम का जलाना है आपको। Dhanteras के दिन भगवान चित्रगुप्त की पूजा भी जरूर करनी चाहिए, उनको प्रसन्न करना बहुत आवश्यक है क्योंकि वो जो है हमारे कर्मों का हिसाब करते हैं। तो चित्रगुप्त के नाम का दीपक आप जरूर जलाएं, इसे जलाने से घर में खुशहाली आती है, सुख समृद्धि आती है। दोस्तों, ये दीपक भी आप तिल के तेल से जला सकते हैं, सरसों के तेल से जला सकते हैं। लेकिन छठा दीपक जो आपको जलाना है वो शुद्ध घी का जलाना है, क्योंकि छठा दीपक आपको माँ तुलसी के लिए जलाना है। माँ तुलसी को शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करना अत्यंत श्रेष्ठ माना जाता है। माँ लक्ष्मी का वास होता है तुलसी की पूजा करने से, तो आप शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करके जहाँ आपकी तुलसी है वहाँ उसे रख दें। आप चाहें तो उसमें सात दाने साबुत मूंग के डाल सकते हैं, जो हरी मूंग होती है वो आप डाल सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, आप उसमें भी एक रुपए का सिक्का अवश्य डाल दें। दोस्तों, कोई भी दीपक आपको खाली प्रज्वलित नहीं करना है आज के दिन, सब में आप एक रुपए का सिक्का अवश्य डाल दें। और मैं आपको बताऊंगी कि इन सिक्कों का आपको करना क्या है। सातवां दीपक आपको जल देवता के नाम पर निकालना है। तो दोस्तों, पहले के समय में जो जल का स्रोत होता था वो कुआं होता था, जलाशय के किनारे ये दीपक रखा जाता था। लेकिन अभी के टाइम में जब हमारे पास ऐसी कोई सुविधा नहीं है कि हम किसी कुएं के पास जला सकें या कोई जलाशय हमारे आसपास नहीं है, तो जो हमारे घर की टंकी है जहाँ से हम पानी लेते हैं, तो वो हम अपने घर की टंकी के पास भी ये दीपक प्रज्वलित करके रख सकते हैं। आप इसमें एक रुपए का सिक्का डाल दें, या फिर थोड़े सी इत्र या खुशबू वाले फूल कोई आपके पास पड़ा हो तो थोड़ा सा फूल आप उस दिए में डाल सकते हैं। दोस्तों, अगला जो दीपक आपको जलाना है Dhanteras के दिन का जो आठवां दीपक है वो आपको गौ माता के नाम से जलाना है। गौ माता जिसमें सभी देवी देवताओं का वास माना जाता है, तो इसलिए आप इसे किसी गौशाला में रख सकते हैं। अगर आपके घर के आसपास कोई गौशाला है तो आप किसी गौशाला में इसे रख दें, और अगर गौशाला नहीं है तो अपने मन में स्मरण करते हुए कि आप गौ माता के नाम से ये दीपक प्रज्वलित कर रहे हैं, आप ये दीपक अपने घर में ही किसी भी स्थान पर रख सकते हैं। घर के ईशान कोण में रख दें, मुख्य द्वार पर रख दें, कहीं पर भी रख दें, माँ गौ माता का ध्यान करते हुए। दोस्तों, अगला जो दीपक है यानी कि नौवां दीपक आपको जलाना है अपने घर के आंगन में जो ब्रह्म स्थान होता है वहां पर आप जला दें इस दीपक को, और उस दीपक को जलाते समय भी उसमें आप एक रुपए का सिक्का अवश्य डालें। ब्रह्म स्थान बहुत मुख्य होता है, इस जगह पर कभी भी आपको गंदगी नहीं रखनी चाहिए, हमेशा साफ सफाई रखना चाहिए। इससे घर में हमेशा सुख समृद्धि आती है। इस स्थान पर पहले के समय में आंगन के बीच में जो जगह होती थी ब्रह्म स्थान में, जब हमारी दादी के समय की बात कर रही हूँ कि जो अभी भी है पुराने समय के जो घर, अभी भी हम गांव में चले जाएं तो हमारे गांव में जो घर है उसके ब्रह्म स्थान में एक तुलसी होती है, तुलसी रखा जाता है और वहीं पर ध्वजारोपण किया जाता है, जिसमें कि बांस के डंडे पर ध्वजा, मतलब हर घर में आपको एक ध्वजा तो अवश्य मिलेगा गांव में अभी भी, जो ब्रह्म स्थान में होता है, जिससे कि घर में समृद्धि का सदा आगमन रहता है, घर में यश की प्राप्ति होती है, सबको सम्मान की प्राप्ति होती है। लेकिन अब जबकि हम शहरों में हैं, फ्लैट में रह रहे हैं, हमें ये सुविधा उपलब्ध नहीं है, तो हमारे घर में जो हमारे घर का जो ब्रह्म स्थान है, हम उस जगह पर ये दीपक प्रज्वलित करें। आप जहां पर भी दीपक रख रहे हैं उस दीपक के नीचे आपको आसन अवश्य देना है। तो आप चाहें तो पुष्प का आसन दें, या फिर आप चावल, थोड़ा सा पीले रंग का चावल आप रंग लें हल्दी के साथ, और उस चावल को थोड़ा सा रख कर उस पर आपको दीपक रखना है। कभी भी दीपक को खाली ज़मीन पर नहीं रखना है, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, दसवां दीपक आपको जो जलाना है, नौवें दीपक में आप खील के दाने डाल सकते हैं, जो धान के दाने होते हैं। अभी जो हम खील बतासे दिवाली में लाते हैं, उस दीप, उस खील के दाने आप जो अब ब्रह्म स्थान में जो दीपक रखेंगे उसमें जरूर रखें। दोस्तों, दसवां दीपक आपको अपनी छत के लिए जलाना है, जो आकाश Deepdaan जिसे कहा जाता है, जो कि आप खुली जगह पर करते हैं। तो जो आपका छत है या फिर आप फ्लैट में रहते हैं, आपको ऊपर छत नहीं मिली है, तो आप अपनी बालकनी में इस दीपक को रख दें। तो ये आकाश Deepdaan कहा जाता है और इसका बहुत विशेष महत्व होता है। इस दीपक में आप चाहें तो सात पीली सरसों के दाने अवश्य डाल दें।
Dhanteras के दिन आपको ग्यारहवां जो दीपक जलाना है अपने पितरों के नाम पर जलाना है। हमारे पितृदेवता जो कि जिनकी कृपा से हमें इस समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होती है और हमें सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, उनके नाम पर दीपक हमें Dhanteras से लेकर भाई दूज तक जलाना है। और दक्षिण दिशा में आपको ये दीपक प्रज्वलित करना है। अपने घर के जो मुख्य द्वार के पास दक्षिण दिशा की तरफ करके आप ये दीपक अपने पितरों का स्मरण करते हुए ये दीपक आपको जलाना है। दीपक जलाते समय आप इसमें एक रुपए का सिक्का भी जरूर डालें और ये दीपक आपको Dhanteras से लेकर भाई दूज की शाम तक जलाना है। दोस्तों, बारहवां दीपक जो जलाना है आपको गंगा माता के नाम पर जलाना है। गंगा का स्नान जो लोग कर रहे हैं, गंगा में जाकर दीपक प्रज्वलित करते हैं गंगा के किनारे, इसका बहुत अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। लेकिन हम अपने घर में हैं तो हमारे घर में ही हम Dhanteras के दिन गंगा जी को स्मरण करते हुए, उनके उनको अपने हृदय में स्मरण करते हुए आपको ये दीपक प्रज्वलित करना है, जिससे कि हमारे जितने भी पाप कर्म हैं वो नष्ट हो जाएं, हमें मोक्ष की प्राप्ति हो और हमारे जीवन में जो भी परेशानियां हैं वो समाप्त हों। इसकी कामना करते हुए गंगा के नाम का आप दीपक प्रज्वलित करें और गंगा जी के नाम का जो आपने दीपक प्रज्वलित किया है इसमें आपको सात दाने पीले चावल के डाल देने हैं। दोस्तों, Dhanteras के दिन जो तेरहवां दीपक आपको जलाना है वो आपको अपने घर के तिजोरी के लिए जलाना है। जहां आप अपना पैसा रखते हैं, जहां धन रखने का आपका स्थान है, वहां पर आप एक दीपक अवश्य प्रज्वलित करें। इस दीपक को प्रज्वलित करते हुए आप एक रुपए का सिक्का डाल सकते हैं। दीपक प्रज्वलित करके उसे तिजोरी के ऊपर रख सकते हैं आप, या फिर ऊपर रखने की जगह नहीं हो, जहाँ पे आपने पैसा रखा हुआ है उस जगह पर एक दीपक जो आप प्रज्वलित करेंगे उसे दिखाकर आप वहीं साथ में रख दें जहाँ पर आपका पैसा रखने का स्थान है। चाहे आप अपना अलमारी में रखते हैं या कहीं पर भी रखते हैं, पर जहाँ भी पैसा या आपने जो ज्वेलरीज वगैरह रखी हुई हैं उस जगह पर एक बार दीपक अवश्य प्रज्वलित करके उसे दिखा दें तो ये बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। इससे आपके धन में वृद्धि होती है। दोस्तों, जो आपने एक एक रुपए के सिक्के इन सभी दीपक में डाल रखे हैं उसको अगले दिन आप इस एकत्र करके किसी गरीब को दे सकते हैं, या फिर आप किसी मंदिर में भी ऐसे ले जाकर रख सकते हैं जहाँ पर भिखारी वगैरह होते हैं तो आप उनको भी दे सकते हैं। इस तरह से आप उन सिक्कों को फेंके नहीं बाहर, किसी को दे दें। घर में भी आप उसको यूज़ नहीं करेंगे, आप उसे किसी ऐसे व्यक्ति को दें जिसको उसकी ज़रूरत हो। तो आप इस तरह से उस पैसे को कर सकते हैं। ये दीपक आप सभी उठाकर जो आपने यम देवता का दीपक जलाया है, इसे आप अगर आटे का है या फिर मिट्टी का भी है तो ये दीपक दोबारा आपको अपने घर में नहीं लाना है। ये दीपक आपको वहीं से फेंक देना है उठाकर, अपने दरवाजे के पास से उठाकर थोड़ा सा दूर आप फेंक दें अपने घर से। इस तरह से आप, या फिर आपके पास डस्टबिन है तो डस्टबिन में रख दें, बाहर ही डस्टबिन में रखें, घर के अंदर उस दीपक को नहीं लेकर आना है। दोस्तों, यम देवता का दीपक कई जगह पाँच दिन भी जलाया जाता है। जैसे Dhanteras से लेकर यम भाई दूज तक जो दीपक होता है वो भी यम देवता के लिए लोग जलाते हैं पाँच दिन तक। तो जैसा आपके घर में होता है आप उस तरह से करें। शुद्ध घी का दीपक आपको मां लक्ष्मी के लिए, गणेश के लिए और जो तुलसी माता है इनके लिए विशेष रूप से जलाना है। बाकी देवताओं के दीपक आप चाहें तो तिल तेल से जला सकते हैं, सरसों तेल से जला सकते हैं। यम देवता का दीपक आपको सरसों के तेल से ही प्रज्वलित करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि इस बार का जो Dhanteras है आप बहुत हर्ष उत्साह से और साथ ही साथ इन नियमों का पालन करते हुए बिताएं, जिससे कि हमारे घर में धन्वंतरी देव की कृपा बनी रहे, भगवान गणेश श्री हरि विष्णु के साथ मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहे और कुबेर देवता का वास हमारे घर में रहे, अपार धन संपदा हमारे घर में रहे। इस तरह से आप इन नियमों का पालन करते हुए बिताएं। Dhanteras के दिन आपको मां लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करना चाहिए, जिससे कि मां लक्ष्मी की कृपा मिलती है। और दोस्तों, आपके घर में आपके परिवार के सभी सदस्यों को Dhanteras की बहुत बहुत शुभकामनाएं मेरी तरफ से। मैं मिलती हूं आपसे अगली वीडियो में, लेकिन इससे पहले मेरे मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो, तो इसे लाइक ज़रूर कर दें और शेयर कर दें अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर लें। इससे ये होगा कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। बहुत सारी शुभकामनाओं के साथ मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।